आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा। आइए जानते हैं aaj ka panchang.
मित्रों, ओम श्री गणेशाय नमः। आइए जानते हैं गुरुवार यानी कि 26 सितंबर 2024 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग को हम जानते हैं। हमारा जो पंचांग का वीडियो है वो विभिन्न संस्कृत विश्वविद्यालय से छपने वाले पंचांग पर आधारित है। तो इस दिव्य पंचांग को जानने के लिए वीडियो में हमारे साथ अंत तक जरूर बने रहिए ताकि आपको संपूर्ण पंचांग की जानकारी हो पाए। पंचांग का वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक तो जरूर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश जरूर लिखें। मित्रों, आज का संपूर्ण पंचांग हम जाने इससे पहले आइए हम सभी मिलकर एक बार शुभकामना उन लोगों को दे दें जिनका जन्मदिन है। आपको जन्मदिन की हार्दिक शुभकामना, भगवान गणेश की कृपा आप पे हमेशा यूं ही बनी रहे। साथ ही साथ जिनका भी आज मैरिज एनिवर्सरी है उन्हें भी मैरिज एनिवर्सरी की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान शिव और माता पार्वती की तरह आप दोनों की जोड़ी हमेशा यूं ही बनी रहे। साथ ही साथ जो कोई व्यक्ति इस पंचांग को देख रहे हैं यानी कि आप, आपके लिए मैं आज के इनके मंगलमय होने की कामना भगवान गणेश से करता हूँ। तो इन्हीं शब्दों के साथ आइए चलिए जानते हैं गुरुवार 26 सितंबर 2024 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग को जानते हैं। आज है विक्रम संवत 2081, शक संवत 1946, कली संवत 5126, माह आश्विन माह, पक्ष कृष्ण पक्ष, ऋतु शरद ऋतु, आयन दक्षिणायन रहने वाला है। तिथि आज की रहेगी नवमी, शाम के चार बजकर पच्चीस मिनट तक। तदुपरांत दसवीं तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र पुनर्वसु रहेगा रात्रि के तीन बजकर सत्तावन मिनट तक। तदुपरांत पुष्य नक्षत्र आरंभ होगा। करण आज का गर रहेगा शाम के चार बजकर पच्चीस मिनट तक। तदुपरांत वणिज करण आरंभ होगा जो कि रात्रि के चार बजकर तेईस मिनट तक रहने वाला है। तदुपरांत विष्टिकरण यानी कि भद्रा आरंभ होगा। योग आज का वरियान रहने वाला है सुबह के छह बजकर सात मिनट तक। तदुपरांत परिघ योग आरंभ होगा रात्रि के चार बजकर उनचास मिनट तक चलेगा। फिर देर रात्रि में यानी कि कल सुबह में शिव योग आरंभ होगा। दिशाशूल दक्षिण दिशा में, दक्षिण दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा करने से बिल्कुल आपको बचना चाहिए। शुभ खाद्य आज का जीरा रहने वाला है। जीरे का एक दो दाना खाकर भी यात्रा करेंगे, किसी नए कार्य को करेंगे, उसमें आपको सफलता लगेगी। चंद्र राशि मिथुन रहने वाली है। मिथुन राशि में चंद्रमा रात्रि के नौ बजकर पचास मिनट तक रहेंगे। तदुपरांत रात्रि में चंद्रमा का कर्क राशि में प्रवेश होगा। व्रत त्योहार में जीवित पुत्रिका व्रत का पारण रहने वाला है, जिन्होंने भी कल का व्रत रखा था उनके लिए। साथ ही मातृ नवमी रहने वाली है। सर्वार्थ सिद्धि योग अहोरात्रि रहने वाला है। अमृत योग रात्रि के तीन बजकर सत्तावन मिनट से आज आरंभ होगा। सूर्य राशि कन्या राशि, सूर्य नक्षत्र उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र, सौर माह आश्विन माह रहने वाला है। आइए एक नजर डालें आज के सूर्योदय और चंद्रोदय की स्थिति पर। सूर्योदय सुबह के छह बजकर ग्यारह मिनट पर होगा, सूर्यास्त शाम के छह बजकर बारह मिनट पे, चंद्रोदय रात्रि के एक बजकर तीन मिनट पे, चंद्रास्त दिन के दो बजकर तैंतालीस मिनट तक रहने वाला है। आज के Shubh Choghadiya की बात करें तो सुबह के छह बजकर ग्यारह मिनट से लेकर सुबह के सात बजकर इकतालीस मिनट तक, चर समय दिन के दस बजकर इकतालीस मिनट से लेकर दिन के बारह बजकर बारह मिनट तक, लाभ समय दिन के बारह बजकर बारह मिनट से लेकर दिन के एक बजकर बयालीस मिनट तक, अमृत समय दिन के एक बजकर बयालीस मिनट से लेकर दिन के तीन बजकर बारह मिनट तक रहने वाला है।
ये तो थी आज की Shubh Choghadiya. आइए एक नज़र आज के राहु काल और गुलिक काल की स्थिति पर नजर डालें। आज चूंकि गुरुवार है तो गुरुवार को राहु काल का समय वही होता है जो गुरुवार को अमृत समय का होता है। तो ठीक वही दिन के एक बजकर बयालीस मिनट से लेकर दिन के तीन बजकर बारह मिनट तक राहु काल रहने वाला है। इसमें कोई भी नया कार्य करने से बचना चाहिए। अमृत समय वाले कार्य भी आज नहीं किए जाने चाहिए, अगले दिन किए जाने चाहिए। गुलिक काल सुबह के नौ बज के ग्यारह मिनट से लेकर दिन के दस बजकर इकतालीस मिनट तक। प्रदोष काल शाम के छह बजकर बारह मिनट से लेकर रात्रि के आठ बजकर छत्तीस मिनट तक। निशित काल देर रात्रि में ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट से लेकर देर रात्रि में बारह बजकर छत्तीस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त दिन के बारह बजकर अड़तालीस मिनट से लेकर दिन के बारह बजकर छत्तीस मिनट तक रहने वाला है। अभिजीत मुहूर्त में कोई भी नया कार्य आरंभ आप कर सकते हैं, इसमें आपको सफलता लगती है। विजय मुहूर्त दिन के बारह बजकर बारह मिनट से लेकर दिन के तीन बजे तक। गौधली मुहूर्त शाम के छह बजे से लेकर शाम के छह बजकर चौबीस मिनट तक। ब्रह्म मुहूर्त आज का सुबह के चार बजकर छत्तीस मिनट से लेकर सुबह के छह बजकर बारह मिनट तक रहने वाला है। आइए अब एक बार लग्नों की चर्चा कर लें। लग्न में सबसे पहले कन्या लग्न है, जो कि सुबह के पांच बजकर बत्तीस मिनट से लेकर सुबह के सात बजकर उनचास मिनट तक रहने वाला है। तुला लग्न सुबह के सात बजकर उनचास मिनट से लेकर दिन के दस बजकर नौ मिनट तक। वृश्चिक लग्न दिन के दस बजकर नौ मिनट से लेकर दिन के बारह बजकर अट्ठाईस मिनट तक। धनु लग्न दिन के बारह बजकर अट्ठाईस मिनट से लेकर दिन के दो बजकर बत्तीस मिनट तक। मकर लग्न दिन के दो बजकर बत्तीस मिनट से लेकर शाम के चार बजकर पंद्रह मिनट तक। कुंभ लग्न शाम के चार बजकर पंद्रह मिनट से लेकर शाम के पाँच बजकर बयालीस मिनट तक। मीन लग्न शाम के पाँच बजकर बयालीस मिनट से लेकर शाम के यानी कि रात्रि के सात बजकर सात मिनट तक। मेष लग्न रात्रि के सात बजकर सात मिनट से लेकर रात्रि के आठ बजकर तैंतालीस मिनट तक। वृष लग्न रात्रि के आठ बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर रात्रि के दस बजकर उनतालीस मिनट तक। मिथुन लग्न रात्रि के दस बजकर उनतालीस मिनट से लेकर रात्रि के ही बारह बजकर चौवन मिनट तक। कर्क लग्न रात्रि के बारह बजकर चौवन मिनट से लेकर रात्रि के तीन बजकर चौदह मिनट तक। सिंह लग्न रात्रि के तीन बजकर चौदह मिनट से लेकर सुबह के पाँच बजकर बत्तीस मिनट तक रहने वाला है। तो मित्रों, ये तो था आज का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहिए धर्म-शिक्षा के साथ और देखते रहिए धर्म-शिक्षा। जय माता दी।